नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं Bharatiya Sakshya Adhiniyam में section - 17। जो ये section - 17 है ये यहाँ पर admission के बारे में बता रहा है। कोई थर्ड पर्सन अगर कोई अपना admission देता है जहां पर उसकी liability बनती है या फिर वो उस पोजीशन पे जहां पर उसकी स्टेटमेंट को एडमिट कर लिया जाएगा, ये section - 17 बता रहा है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरी पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है, मैं ऑलरेडी सेक्शन 15, सेक्शन 16 ये दो admission से रिलेटेड वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने नहीं देखी है तो आप Bharatiya Sakshya Adhiniyam के प्लेलिस्ट में जाकर के वो सभी वीडियोस देख लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। जो section - 17 है इसकी जो बेरेक लैंग्वेज यहाँ पर बता रही है, was position must be proved as against party to suit. किसी थर्ड पर्सन की बात की गई है जहां पर उसकी स्टेटमेंट को admission मान लिया जाएगा और जहां पर यह प्रूव कर रही है इसकी स्टेटमेंट किसी पार्टी के अगेंस्ट में, पार्टी के अगेंस्ट में यहां पर यह प्रूव कर रही है, तो इसकी स्टेटमेंट को यहां पर admission मान लिया मान लिया जाएगा यहां पर। अब इसकी बेरेक लैंग्वेज को पढ़ते हैं, यहां पर क्या बता रही है। स्टेटमेंट मेड बाय पर्सन, जो स्टेटमेंट दे रहा है कोई पर्सन जो थर्ड पर्सन है, हुज पोजीशन और liability, जहां पर उसकी पोजीशन है और liability वहां पर बनती है उसकी, ठीक है, मतलब कि जो वहां पर ये पर्सन स्टेटमेंट दे रहा है इसकी यहाँ पर liability भी है, ठीक है। वो मैं आपको एग्जांपल से समझाने की कोशिश करूंगा इसकी liability कैसे बनेगी और ये किस पोजीशन पे है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। It is necessary prove as against any party to suit. देखिए जहां पर ये अपनी स्टेटमेंट दे रहा है थर्ड पर्सन, यहां पर ये प्रूव कर रही है किसी भी पार्टी के अगेंस्ट में, किसी भी पार्टी के अगेंस्ट में इसकी स्टेटमेंट कोई चीज प्रूव कर रही है, यहाँ पर कोई फैक्ट यहाँ पर प्रूव कर रहा है, तो इसको हम admission मान लेंगे इसकी स्टेटमेंट को। अब आगे पढ़िए क्या लिखा है, if such statements would be relevant as against such person in relation to such position और liability in a suit brought by और अगेंस्ट देम। जो यहाँ पर थर्ड पर्सन अपनी स्टेटमेंट दे रहा है इसके, इसकी स्टेटमेंट को admission मान लिया जाएगा। कब मान लिया जाएगा? जहां पर इसकी liability है और ये इस पोजीशन पे है, इसकी liability यहां पर अराइज होती है और जो यहां पर ये स्टेटमेंट दे रहा है इसके अगेंस्ट भी यहां पर इस स्टेटमेंट को यूज किया जाएगा, किया जा सकता है अगर यहां पर कुछ ऐसे केस के सर्कमस्टांसेस बनते भी है। किसके रिलेशन में? liability के रिलेशन में, जहां पर थर्ड पर्सन की भी liability बनती है। अब मैं इस, मैं इसको आपको एक एग्जांपल से क्लियर कराऊंगा, लेकिन मैं अभी पहले आपको बेरेक लैंग्वेज क्लियर करा रहा था, उसकी बेरेक लैंग्वेज यहाँ पर क्या बता रही है। अब आगे बढ़िए, आगे क्या लिखा है, and if they are made whilst the person making them occupies such position और is subject to such liability. जो ये थर्ड पर्सन है जहां पर ये स्टेटमेंट दे रहा है इसकी स्टेटमेंट को admission मान लिया जाएगा जहां पर ये ऑक्यूपाई कर रहा है अपनी पोजीशन को, इसकी पोजीशन वहां पर आती है, तो इसको हम मान लेंगे कि यहाँ पर जो ये, अ, स्टेटमेंट दे रहा है ये admission है, इसको हम एडमिट कर लेंगे इसकी, इसकी स्टेटमेंट को जो थर्ड पर्सन है। अब मैं आपको ये जो बेरेक लैंग्वेज है जो मैंने अभी आपको पढ़ाया है इसको मैं आपको एक एग्जाम्पल से क्लियर करने की कोशिश करूंगा। एग्जाम्पल है, मान लीजिए ए पर्सन है, ए पर्सन ने सी पर्सन से क्या परचेज किया है, कोई सामान परचेज किया है और ए पर्सन बोलता है सी पर्सन को कि मैं आपको पैसे बाद में दे दूंगा। अब ये बोलता है आप मुझे श्योरिटी दे दीजिए कोई, जो जिससे कि मैं आपके पैसे बाद में ले सकूं। अब ए पर्सन का जो फ्रेंड होता है बी पर्सन, ये बी पर्सन है, अब ये श्योरिटी बन जाता है यहाँ पर। ये बोलता है सी पर्सन को कि मैं आपके पैसे दूंगा अगर ए पर्सन ने आपके पैसे नहीं दिए। ये भी जो बी इसका फ्रेंड है ए पर्सन का, बी पर्सन बोलता है यहाँ पर सी पर्सन को कि मैं आपके पैसे दूंगा अगर आपके पैसे ए पर्सन ने नहीं दिए एक महीने के अंदर अंदर। एक महीने का टाइम पीरियड है यहाँ पर। अब एक महीने के अंदर अंदर ए पर्सन पैसे नहीं देता तो उसके बाद जो सी पर्सन होता है, सी पर्सन बी पर्सन को बोलता है कि आप मुझे मेरे पैसे लौटा दीजिए, ए पर्सन ने अभी तक मुझे पैसे नहीं दिए। तो ये मना कर देता है, बी पर्सन मना कर देता है। और फिर सी पर्सन बी पर्सन के खिलाफ में क्या कर देता है, केस फाइल कर देता है। अब बी पर्सन जब केस की जो प्रोसीडिंग है, जब प्रोसीडिंग चलती है, जो ट्रायल चलता है केस का, तो उसके बीच में यहाँ पर बी पर्सन बोलता है कि ए पर्सन के ऊपर कोई बकाया राशि नहीं है आपकी, ए ए पर्सन के ऊपर कोई आपका कोई कर्जा नहीं है, कोई पैसा यहाँ पर ड्यू नहीं है। तो बी पर्सन यहाँ पर बोल रहे हैं ट्रायल में, केस के ट्रायल में। अब सी ए, अब फिर ए पर्सन को बुलाया जाता है, ए पर्सन को कोर्ट में बुलाया जाता है, ए पर्सन की गवाही होती है। अब ए पर्सन बोल देता है कोर्ट में आकर के कि मेरा मेरा बकाया राशि है सी पर्सन के पास, और बी पर्सन को श्योरिटी बनाया गया था, अगर एक महीने के अंदर अंदर ए पर्सन ने पैसे नहीं दिए तो बी पर्सन देगा। ए पर्सन ये अपनी गवाही में बोल देता है, तो इसकी जो स्टेटमेंट है ए पर्सन की, यहाँ पर ये रेलिवेंट मानी जाएगी। अब ये इसके अगेंस्ट में जा रहा है ना, बी के अगेंस्ट में। हालांकि सी पर्सन ने बी के ऊपर केस फाइल किया था, इसका कोई रोल नहीं था, लेकिन यहाँ पर इसकी liability आ जाती है। ये जो section - 17 है यहाँ पर यही बता रहा है, जो मैंने अभी आपको बेरेक लैंग्वेज में भी बताई थी, यहाँ पर liability अराइज होती है ना, जहाँ पर पोजीशन आ जाती है, तो यहाँ पर उसकी स्टेटमेंट को admission मान लिया जाएगा। थर्ड पर्सन की स्टेटमेंट को यहाँ पर क्या मान लिया जाएगा, admission मान लिया जाएगा। अब ये बी बी पर्सन के अगेंस्ट में जा रही है, तो इसका मतलब यहाँ पर ये जो पर्सन है ये एक रेलिवेंट फैक्ट है, ठीक है। और फैक्ट इन इशू ये निकल कर आ रहा था कि जो यहाँ पर सी पर्सन के पैसे देने थे, ये देने थे या नहीं देने थे, ये फैक्ट इन इशू था। अब ए पर्सन ने यहाँ पर डाउट क्लियर कर दिया अगर, और डाउट डाउट ये था कि बी पर्सन को पैसे देने थे मेरे, जो मेरे बकाया राशि थी सी पर्सन के ऊपर। तो यहाँ पर ये अब आपको क्लियर हो गया होगा, जो थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन की स्टेटमेंट को admission मान लिया जाएगा। अब इसी में ही एक इलस्ट्रेशन बताई गई है, उस वाली इलस्ट्रेशन से और क्लियर क्लियर हो जाएगा आपको जो section - 17 यहाँ पर क्या बता रहा है। अब जो ये इलस्ट्रेशन है इसमें भी ए बी सी ये तीन पर्सन होते हैं। अब ए पर्सन अंडरटेकिंग लेता है, बी पर्सन को बोलता है कि आपका रेंट, जो हाउस का रेंट है आपका, वो मैं ले लूंगा, क्योंकि बी पर्सन बाहर जा रहा होता है किसी पर्सनल काम से, और बी पर्सन को सी पर्सन से रेंट लेना होता है। अब ए पर्सन अंडरटेकिंग ले लेता है, ए पर्सन बोलता है कि आपका रेंट मैं ले लूंगा सी से। अब जब बी पर्सन वापस आ जाता है और बी पर्सन ए पर्सन को बोलता है कि आपने मेरा रेंट लिया था या नहीं लिया था, अब ए पर्सन बोल देता है बोल देता है यहाँ पर कि सी पर्सन के ऊपर कोई बकाया राशि है ही नहीं आपकी, कोई रेंट ही नहीं है उसके ऊपर ड्यू। तो फिर बी पर्सन है जो, बी पर्सन ए पर्सन के ऊपर केस फाइल कर देता है।
और जब केस का ट्रायल चल रहा होता है तो उस केस के ट्रायल में ए पर्सन है जो जो अंडरटेकिंग ले रहा था कि आपका रेंट में ले लूंगा, ये बोल देता है यहाँ पर कि सी पर्सन के ऊपर कोई ड्यू नहीं था रेंट, इसी वजह से यहाँ पर मैंने रेंट नहीं लिया। अब जब सी पर्सन को यहाँ पर गवाह के तौर पर इसको सम्मन किया गया, इसको बुलाया गया गवाही, जब गवाही हुई थी, अब सी पर्सन की यहाँ पर स्टेटमेंट थी कि मेरे ऊपर रेंट ड्यू है, ये मना कर देता है, ये मतलब रिफ्यूज कर देता है, ये ए के अगेंस्ट में स्टेटमेंट दे दे, दे देता है। यहाँ पर सी पर्सन बोलता है कि मैं मुझे यहाँ पर बकाया राशि देनी है, जो यहाँ पर रेंट ड्यू है, रेंट ड्यू है यहाँ पर मुझे अपना रेंट देना है अभी। अब ये किसके अगेंस्ट में बोल दिया, ए पर्सन के अगेंस्ट में, तो यहाँ पर ए पर्सन के अगेंस्ट में आ गई। हालांकि बी पर्सन ने ए पर्सन के ऊपर केस फाइल किया था। अब यहाँ पर liability अराइज इसकी भी हो रही है सी पर्सन की, इसको रेंट देना था। अब इसकी पोजीशन भी आ रही है एक रेंट के तौर पर, क्योंकि यहाँ पर एक रेंटेड पर्सन है ये, ठीक है। तो यहाँ पर सी पर्सन की यहाँ पर liability भी आ रही है और जो सी पर्सन यहाँ पर स्टेटमेंट दे रहा है ये ए पर्सन के अगेंस्ट में दे रहा है। अब यहाँ पर अगर ये बोल देता कि मेरे ऊपर कोई अमाउंट ड्यू नहीं है तो फिर ये बी पर्सन के अगेंस्ट में चले जाता। अब बी पर्सन के अगेंस्ट में कैसे चले जाता, क्योंकि बी पर्सन ने यहाँ पर रेंट के लिए केस फाइल किया था। अब ये जो सी पर्सन है, सी पर्सन तो फिर ए, ए पर्सन के फेवर में दे रहा है, तो यहाँ पर किसी भी पार्टी के अगेंस्ट में जो भी थर्ड पर्सन दे रहा है, जहाँ पर किसी पर्सन की liability बन रही है, तो यहाँ पर इसको, इसकी स्टेटमेंट को यहाँ पर admission मान लिया जाएगा इस केस में, जो भी केस यहाँ पर डाला जा रहा है और थर्ड पर्सन की वहाँ पर जो liability पोजीशन आ रही है, तो वहां पर इसकी स्टेटमेंट को admission मान लिया जाएगा। तो अब आपको इलस्ट्रेशन से भी क्लियर हो गया होगा जो इलस्ट्रेशन दी गई है section - 17 में। तो अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम जानेंगे सेक्शन 18 को। Okay bye.